हेलो एवरीवन, राधे राधे। तो फ्रेंड्स, आज फिर से मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही कमाल के टिप एंड hacks जो आपको डेली लाइफ में बेहद आराम देंगे और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहने वाले हैं। चलिए फिर देख लेते हैं बिना कोई देरी के आज की बहुत ही कमाल की टिप एंड ट्रिक्स। तो यहाँ पे सबसे पहले वाली tips है जो वाइट शूज़ है, उनको लेकर आप देख सकते हो इस तरीके से हमारे वाइट शूज़ कितने गंदे हैं और वाइट शूज़ अक्सर सबके ही गंदे हो जाते हैं। हमें इनसे एक से दो दिन स्कूल में बच्चे पहन पाते हैं और फिर हमें इन्हें धुलना पड़ता है। फिर हम वाइट शूज़ को धुलते हैं, रगड़ते हैं, इन्हें बहुत देर तक हमें रगड़ना पड़ता है, सही से ये साफ नहीं निकल पाते हैं। तो आज आपको इन्हें ज़्यादा रगड़ना भी नहीं पड़ेगा और इतनी इजी ट्रिक बता रही हूँ कि इस तरीके से अगर आप इन्हें धुलोगे तो बहुत ही आपको बहुत ही जल्दी आप इन्हें धुल पाओगे। तो यहाँ हमें कुछ नहीं करना है, हमें यहाँ पे लेना है वाइट विनेगर। यहाँ पे मैं आपको शूज़ के ऊपर वाइट विनेगर डाल के दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से हमें वाइट विनेगर सारे शूज़ के ऊपर डाल लेना है। शूज़ को पहले पानी से गीला करना है और उसके बाद में शूज़ के ऊपर इस तरीके से हमें वाइट विनेगर डाल देना है। दो से पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है और उसके बाद में फिर आप ब्रुश लीजिए और ब्रुश से इस तरीके से आप इसे हल्का सा पहले रब कर दीजिए। जब आप इस तरीके से रब करोगे तो इसके ऊपर की जो गंदगी है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं आप ही के सामने ज़्यादा हमने कुछ नहीं किया, अभी तो एक ही बार इसके ऊपर अच्छे से रब किया है और उसी से इसकी जो ऊपर आपको दिख रही थी गंदगी वो छूटने लगी है। अब यहाँ पे हम आपको इसको बहुत अच्छे से धुल के दिखाते हैं। तो यहाँ पे अगर आप चाहो तो कोई भी नॉर्मल साबुन ले सकते हो, जो भी आप साबुन से शूज़ को धुलते हो। तो यहाँ पे मैंने ज़रा सा साबुन लगाया है ब्रश के ऊपर और इस तरीके से इसको धुलना रगड़ना शुरू किया है। ज़्यादा आपको रगड़ना नहीं पड़ेगा, थोड़ी ही देर में बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। यहाँ अब मैं दूसरा शूज़ भी आपको धुल के दिखा रही हूँ। दोनों शूज़ को धुलने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट लगेगी, पाँच मिनट से छठी मिनट नहीं लगने वाली है। तो आप इस तरीके से इनको धुलकर अच्छे से क्लीन कर सकते हो। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने बाद में साबुन लगाया है। पहले तो बिना साबुन के ही इनको दो मिनट के लिए ऐसे ही रब किया था और उसके बाद में फिर मैंने इनको साबुन से लगाने के बाद में फिर इनको धुल दिया है। इनको अब रगड़ने की हमें ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आप इन्हें बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हो। तो इस तरीके से अगर आप एक बार इस ट्रिप को ट्राई करोगे ना तो आपको ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहेगी, बहुत ही ज़्यादा आपको काम आएगी। जहाँ आप घंटों सूजों को रगड़ते हो वहाँ आप दो से पाँच मिनट में शूज़ वाइट शूज़ को एकदम क्लीन कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने आप ही के सामने दो से पाँच मिनट में वाइट शूज़ को कितने अच्छे से क्लीन कर लिया है। सिर्फ एक वाइट विनेगर चाहिएगा और उससे आपके जो शूज़ है उनकी कैसी भी गंदगी जमी होगी, कैसा भी उन पर डस्ट लगी होगी, कितना भी कैसा भी दाग होगा वो भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने वाइट शूज़ धुल लिए हैं।
तो यहाँ पे मैंने आपको पहली ट्रिक बताई है, अब मैं आपको दूसरी वाली ट्रिक भी बताऊँगी कि वाइट शूज़ को हम एक और तरीके से भी धुल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दूसरा तरीका बता रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास दूसरे जोड़ी भी वाइट शूज़ है, बहुत ज़्यादा गंदे हो रहे हैं, तो उनके लिए मैंने वाइट आला लिया है। ये हम सफ़ेद कपड़े धोने के लिए यूज़ में लेते हैं, बाकी कलरफुल कपड़ों के लिए बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि कलरफुल कपड़े हैं उनको ये बहुत ज़्यादा ख़राब कर देता है, उससे ख़राब हो जाते हैं। तो ये सिर्फ सफ़ेद कपड़ों के ऊपर कोई दाग लग जाता है उसके लिए यूज़ में लिया जाता है। कलरफुल कपड़ों को बिल्कुल बचा के रखें। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से कुछ थोड़ी सी बूंदें इनके ऊपर डाल दी है वाइट शूज़ के ऊपर। आपको इस तरीके से डाल लेना है, पहले शूज़ को गीला करना है और उसके बाद में और पाँच से दस मिनट के लिए इनको छोड़ देना है और उसके बाद में फिर आप साबुन लगाइए। साबुन लगाने के बाद में इनको साइड में छोड़ दीजिए। आप देखिएगा कि आपका कितना भी गंदा शूज़ होगा वो भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा, एकदम नए जैसा चमकने लगेगा। और आप जहाँ घंटों घंटों तक रगड़ते रहते हो वहाँ इनको रगड़ने की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से आप वाइट शूज़ को धुल सकते हो। मैंने आपको यहाँ दोनों तरीके बताए हैं, मैंने इनको ज़्यादा नहीं रब किया है। दोनों जोड़ी शूज़ मैंने ज़रा सी देर में धुल लिए थे। तो आप यहाँ पे इसी तरीके से शूज़ को धुल सकते हो। मैंने यहाँ पे इसी तरीके से दोनों जोड़ी शूज़ को अच्छे से रब किया है। तो यहाँ पे मैंने दोनों जोड़ी शूज़ धुल लिए हैं और अब आप देख सकते हो पहले ये कितना गंदा था और अब ये कितने अच्छे से क्लीन हो गए हैं। जहाँ आप घंटों घंटों इन्हें रगड़ते हैं वहाँ आप इन्हें पाँच ही मिनट में क्लीन कर सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ छोटी सी tips है आपको पसंद आई होगी और कौन सी टिप आपको ज़्यादा अच्छी लगी ये भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अब आती है इनको बारी सुखाने की। तो यहाँ पे जो हमारे वाइट शूज़ होते हैं उनको हम किस तरीके से सुखाएं और वाइट के अलावा कोई और भी शूज़ होता है, जैसे बारिश का मौसम या फिर सर्दी आ रही है, सर्दियों में हम शूज़ को सुखा नहीं पाते, हमें धूप नहीं निकलती है, तो, तो शूज़ को किस तरीके से हम सुखाएं बिना धूप के, घर रूम के अंदर ही मैं आपको आज शूज़ को सुखाने का एक बहुत आसान तरीका बता रही हूँ, बहुत ही आसान ट्रिक है। तो यहाँ आपको न्यूज़पेपर ले लेना है और न्यूज़पेपर लेने के बाद में कुछ इस तरीके से इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके आपको बॉयल बनाकर रख लेने हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से न्यूज़पेपर के छोटे-छोटे बहुत सारे बॉयल पेपर बना लिए हैं और अब इनको हमें किस तरीके से यूज़ में लेना है तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो क्या करना है कि हमें इनको इस तरीके से शूज़ के अंदर दे देना है। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से शूज़ के अंदर देना है, लेकिन एक आपको ध्यान रखिएगा कि जब वाइट शूज़ आपका है और उसके अंदर आप इनको दे रहे हो तो आपके हाथ गीला है या शूज़ गीला है तो आप इसमें न्यूज़पेपर बिल्कुल ना दें, क्योंकि अगर आप न्यूज़पेपर दोगे तो न्यूज़पेपर में जो इंक से लग लिखावट होती है वो आपके शूज़ के ऊपर छिपने लगेगी। तो इस तरीके से आप शूज़ के अंदर इसको शूज़ के अंदर जो न्यूज़पेपर है उसको दे सकते हो, लेकिन ऊपर से आपको लगाना है टिश्यू पेपर, क्योंकि पहले टिश्यू पेपर लगा दोगे तो शूज़ जो वाइट शूज़ है वो वाइट ही बना रहेगा। अगर आप पेपर लगाओगे न्यूज़पेपर तो उसकी जो प्रिंटेड है वो इसके ऊपर छप जाएगी। तो आप इस तरीके से पहले ये लगाइएगा टिश्यू पेपर और उसके बाद में आप न्यूज़पेपर इसके ऊपर लपेट दीजिएगा। तो यहाँ पे चारों तरफ से इस तरीके से मैंने बिल्कुल सुखाने के लिए इसके ऊपर ये लगा दिया है टिश्यू पेपर। आप देख सकते हो टिश्यू पेपर ने कितनी जल्दी इसका पानी सूखना है, सूखा है। अब ऊपर से हम लगा देंगे न्यूज़पेपर, ताकि इसके ऊपर जो न्यूज़पेपर की प्रिंट है वो छपे ना और ये बहुत अच्छे से सूख जाए। तो यहाँ दोनों सूजों के अंदर मैंने न्यूज़पेपर भर दिया और ऊपर से भी इनके ऊपर मैंने टिश्यू पेपर लगाने के बाद मैं न्यूज़पेपर लगा दिया। तो अब इन्हें यहाँ रात भर के लिए आपको छोड़ देना है और सुबह देखना है। तो सुबह आप इन्हें खोलकर जब देखोगे तो ये बहुत अच्छे से सूख गए होंगे। आप इन्हें सुबह पहनकर जा सकते हो। कोई भी शूज़ को आप सुखाना है रात भर इस तरीके से रख दीजिए, रूम में ही रख दीजिए, कहीं ना रखिए और उसी में ये सूख जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो मेरे वाइट शूज़ है एकदम से बहुत अच्छे से सूख गए। तो ये देखिए आपको पास से दिखा देती हूँ, बिल्कुल एकदम ड्राई हो गए हैं। तो अब यहाँ पे आप इस तरीके से इनको सुखा सकते हो, सर्दी हो या फिर बारिश का मौसम, कभी भी आप इन्हें अच्छे से सुखा सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो न्यूज़पेपर है ना उसमें नमी है बहुत ज़्यादा और अंदर से इसकी सारी जो पानी था उसको इसने सोख लिया है। तो अब मैं बढ़ती हूँ अगली tips की ओर। उम्मीद करती हूँ आपको ये tips पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो यहाँ पे मैं आपको शूज़ सुखाने का एक और तरीका और बता देती हूँ। अगर आप इस तरीके से शूज़ नहीं सुखाना चाह रहे हो तो आपको एक तरीका और बताती हूँ कि आप शूज़ को किस तरीके से सुखा सकते हो। तो यहाँ पे आपको शूज़ लेना है, ये वाले तो सूख गए, मैं आपको दूसरे शूज़ बताती हूँ क्योंकि मेरे पास दो जोड़ी शूज़ मैंने धुले थे तो एक जोड़ी को मैंने सुखा के आपको दिखाया। अब मैं आपको दूसरा वाला दिखाती हूँ। तो दूसरे वाले जो शूज़ है यहाँ पे ये देखिए इनमें से पानी निकल रहा है। तो इनको आपको सबसे पहले अच्छे से कस के इस तरीके से टाइट से इनका सारा पानी निकाल देना है। तो यहाँ पे मैंने इनको कस के इनका पानी निकाल दिया है। और अब हमें क्या करना है कि इनको सुखाने के लिए इस तरह की जो हमारे घर में पोलोथीन होती है ना, जिसको जैसे हम सब्जी वगैरह लेके आते हैं, प्लास्टिक वाली पोलोथीन आती है, वो आप इसमें ले लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आप कोई भी कॉटन कपड़ा लीजिए और उससे अच्छे से दबाकर इसको अंदर से सब जगह से इसको अच्छे से सूखने के लिए छोड़ दीजिए। कुछ ही मिनट के लिए छोड़ दीजिए, दो से पाँच मिनट के लिए इस तरीके से इसके अंदर कॉटन कपड़ा दीजिए। जिस कपड़े को आप यूज़ में नहीं लेते हो, कोई भी दुपट्टा हो, जो भी हो, वो अच्छे से अपना काम कर देगा। और उसके बाद में आप इस तरह की जो सब्जी लाते हैं हम, थैली पॉलीथीन होती है, ये वाली पॉलीथीन, इसमें आप इसको लटका कर सुखा सकते हो। तो यहाँ पे इसके जो हैंडल है उनमें आप शूज़ को कुछ इस तरीके से फंसा दीजिए। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इस तरीके से सूज को फंसा दिया है और अब आप इसे कहीं भी रूम में, जैसे अगर आपको जिस रूम में आप रह, सो नहीं रहे हो, उस रूम में आप फैन चला दीजिए और इसको इस तरीके से लटका दीजिए। फिर आप कहीं धूप में बाहर सुखाना हो या फिर कहीं ऐसे ही टाँकना हो तो इस तरीके से टाँकिए, बहुत जल्दी सूख जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ छोटी सी tips है आपको पसंद आई होगी। तो चलिए फिर बढ़ते हैं हम अगली वाली नेक्स्ट टिप की ओर। तो ये वाली tips है मेरी जीरा को भूनने के लिए। अक्सर हम रायता बनाते हैं, सर्दी हो या गर्मी हो, हमें जब दिन में खाना पसंद है तो हम बूंदी का रायता बनाते हैं, जो भी रायता बनाते हैं उसमें हम जीरा डालते हैं। तो इसे हम भून लेंगे यहाँ पे अच्छे से और भूनने के बाद में फिर हम इसको क्रश करते हैं। तो हम ज़्यादातर महिला बेलन का ही यूज करती है और बेलन से हम इसे क्रश करने से बेलन हमारा बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है और इसे हम बार बार धुलते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो जीरा है उसको अच्छे से भून लिया है हल्की आँच में। भूनने के बाद में हम कुछ इस तरीके से इसे गिलास में डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से गिलास में इसको डाल दिया है और उसके बाद में हमें लेना है बेलन और ये जो वाली हिस्सा होती है बेलन की, इससे हमें जीरा को क्रश कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए जीरा का बहुत महीन पाउडर बनकर हो गया है। गरम गरम जीरा आप इस तरीके से भूनोगे तो आपका बेलन भी ख़राब नहीं होगा और वो टूटेगा भी नहीं और आपका जो जीरा पाउडर है वो बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जीरा पाउडर बना सकते हो, बहुत ही इजी और बहुत ही बारीक और बिना आपको बेलन धुले। तो चलिए बढ़ते हैं अगली tips की ओर। तो कई बार क्या होता है कि जब भी हम खाना बनाते हैं और खाना बनाते टाइम हमारे बेलन में आटा चिपकता है, जिससे हमारा बेलन मतलब जल्द ही ख़राब होने लगता है, हमें बार बार धुलना पड़ता है। तो बेलन के आटा ना चिपके तो उसके लिए हमें क्या करना है कि इस तरीके से गैस पर हमें हल्की आंच में बेलन को सुखा लेना, मतलब ड्राई कर लेना है। इस तरीके से आप गैस की आंच पे जो बेलन को रखोगे तो उससे आपके बेलन में जो नमी है वो सारी निकल जाएगी और बेलन पे रोटी नहीं चिपकेगी और आपका बेलन बहुत अच्छे से काम करने लगेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से देखिए, अगर इसके ऊपर जो भी आटा भी चिपका होगा ना तो वो भी अच्छे से निकल जाएगा, बिल्कुल आपके सामने भी दिखने लग जाएगा अगर होगा तो। लेकिन यहाँ पे ये धुला हुआ बेलन है तो उसको मैंने हल्का सा ड्राई इस तरीके से ड्राई कर लिया है। तो आप देख सकते हो बेलन पे कुछ भी नहीं है। तो इस तरीके से अगर आप रोटी बेलोगे तो आपकी रोटियाँ बिल्कुल भी बेलन के नहीं चिपकेगी और आपका बेलन भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं हम अगली वाली नेक्स्ट टिप की और। तो अगली टिप है हमारी दाल को लेकर। मौसम बारिश का भी है, हल्की फुल्की नमी रह जाती है तो सबसे पहले आप दाल को धूप में रखिए। धूप में रखने के बाद में फिर इस तरीके से इसको रख दीजिए। यहाँ पे आप इसमें नमक डाल दीजिएगा। नमक डालने से क्या होगा कि इसमें जो कीड़े रूसी वगैरह लगेंगी वो नहीं लगेंगी, छोटी छोटी पई वगैरह लग जाती है, दाल बहुत जल्दी ख़राब होने लगती है।
अगर आप इसको खाने या पूजन में यूज़ में लेना चाहते हो पाठ पूजा में तो इसमें आप नमक की पोटली बना के रख सकते हो, या फिर आप इसकी जगह पे लौंग भी इसमें डाल दीजिए, या फिर दो चार तेज़ पत्ता भी इसमें आप डाल सकते हो, जिससे आपकी जो दाल है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और इस तरीके से इसमें मिक्स कर दीजिए, इससे कीड़े घुन पई कुछ भी नहीं लगेगा, आपकी दाल सालों साल तक चलती रहेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। पर सबसे पहले आप दाल को धूप में रखिएगा, जिससे आपकी दाल अच्छे से चले। तो फिर बढ़ते हैं अगली tips की ओर। तो कई बार हम कंघी नई लेके आते हैं और उन पे इस तरीके से हल्की हल्की तेज़ धार होती है जो हमारे सिर में चुभने लगती है, तो वो ना चुभे तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हल्का सा हमें तवा गर्म होता है रोटी बनाने के बाद में, तो उसके ऊपर इस तरीके से हल्का हल्का आपको रब कर देना है, जिससे इसके ऊपर जो पैनी दांतियाँ होती है वो हल्की सी रब हो जाती है। और जब भी हम बालों में कंघी करेंगे तो ना तो वो उलझेंगी ना फंसेंगी और दांती थोड़ी नॉर्मल हो जाएँगी। तो उससे आपके दांतों में ये फंसेंगी भी नहीं और सिर में ये कंघी चुभेगी भी नहीं। तो इस तरीके से आप नई कंघी को यूज़ में लीजिएगा तो आपको ये बहुत ही अच्छे से काम देगी। तो ये बहुत अच्छी tips है फ्रेंड्स, एक बार ट्राई ज़रूर करना, बहुत यूजफुल है। मैंने अक्सर इसी तरीके से कंघी जब मेरी सर में चुभने लगती है नई नई कंघी तो, तो उसको मैं इसी तरीके से यूज़ में लेती हूँ। तो चलिए फिर हम बढ़ते हैं अगली वाली नेक्स्ट टिप की ओर। अगली टिप है इस तरह की जो लाख की चूड़ियाँ होती है उनको लेकर। जो महिलाएँ लाख की चूड़ियाँ पहनती हैं और उनकी चूड़ियाँ इस तरीके से टेढ़ियाँ हो जाती हैं, टेढ़ी होने के बाद वो सही नहीं हो पाती है और सही करते हैं तो हमसे घर पे सही नहीं हो पाती हैं और सही करते हैं तो इनके नख गिरने लगते हैं। तो लाख की चूड़ियों को बिना कोई ज़्यादा झंझट के किस तरीके से हम इन्हें जो इनका गोल शेप में इनको वापस लाएं, तो उसके लिए हमें इस तरीके की स्टील की गिलास लेनी होगी और उसके ऊपर इस तरीके से हमें इनको रख देंगे। रखने के बाद में फिर आप इसको धूप में रख दीजिए पूरे दिन और जब आप देखोगे कि शाम को इनका जो शेप है बिल्कुल गोल शेप बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप लाख की चूड़ियों को रखोगे ना तो आपकी जो लाख की चूड़ियाँ हैं वो एकदम गोल शेप में आ जाएंगी, ना ही इनके कोई नग गिरेंगे। अगर आप आंच पे इनको गोल शेप दोगे तो जैसे गैस पे गर्म करके तो ये ख़राब होने लगेंगे, इनके नग जाएंगे। तो आप इन्हें धूप में रख दीजिए नेचुरल तरीके से, ये ऑटोमेटिक ही गोल शेप में आ जाएगी। तो चलिए फिर बढ़ते हैं अगली वाली tips. तो यहाँ पे अगली tips है, हमारी जो चार्जर की केबल होती है वो इस तरीके से गंदी हो जाती है, हम इन पे हाथ लगाते रहते हैं, धीरे धीरे समय के साथ में गंदी होती है और ख़राब होने लगती है। तो इसको हम किस तरीके से क्लीन करें, तो यहाँ हमें लेना है थीमर यानी कि नेल रिमूवर, जिससे हम नेल साफ़ करते हैं, नेल पॉलिश, तो उसको लेना है। और उसको लेने के बाद एक कॉटन पे इस तरीके से लगाइए और लगाने के बाद में आपको क्या करना है कि आपकी जो केबल है फ़ोन चार्जर की, उसके ऊपर कुछ इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से आपको रब कर देना है। ज़्यादा आपको खींचना नहीं है, नहीं तो इसकी जो वायर होती है वो जल ख़राब हो जाती है। ज़्यादा खींचने से वो अंदर से वायर टूटने लगते हैं और वो जल्दी ही ख़राब हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको हल्के हल्के हाथों से बस इस तरीके से रब कर देना है, जिससे इसके ऊपर की जो गंदगी है वो सारी एकदम बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी। कितना भी गंदी केबल होगी वो भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि देखिए मेरी पहले वायर आपने देखी होगी कितनी गंदी थी और अभी आप देखिएगा कि मैं इसको पास से आपको दिखाऊँगी ये कितने अच्छे से क्लीन हो गई है। और जिस कॉटन से मैंने इसको साफ़ किया है वो कॉटन भी आप देख सकते हो कि वो कॉटन कितना गंदा हो गया है इसको क्लीन करते करते। तो यहाँ पे मैंने इसको बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो ये देखिए पहले में और अब मैं आप डिफरेंट देख सकते हो कि मेरी जो चार्जर की केबल थी वो किस तरीके से क्लीन हो गई है। तो यहाँ पे ये देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए मेरी केबल कितने अच्छे से क्लीन हो गई है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से इसे क्लीन कर सकते हो। और अब हम इसे रखने की बात करें तो फ्रेंड्स क्या करना है कि जब भी हम कहीं बाहर सफ़र कर रहे हैं, कहीं इधर उधर हमें जाना है तो हम इसको बैग में रखते हैं तो पूरे बैग में फैली रहती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि इस तरीके से अगर आप इसको फोल्ड करेंगे ना तो ये ज़्यादा जगह भी नहीं घेरेगी और बैग में इधर उधर फैलेगी भी नहीं। तो सबसे पहले क्या करना है कि इस तरीके से आपको गोल गोल राउंड में घुमाना है, ना ही आपको इसके अंदर कुछ लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। बस इस तरीके से घुमाने के बाद में फिर नीचे होके आप इसको इस तरीके से रिंग टाइप का बना लीजिए। तो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से इसको रिंग टाइप का बनाया है, जिससे ये इधर उधर भी नहीं होगी और ना ही इसमें से जो केबल है वो निकलने वाली। तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरीके से इसको नीचे से घुमाकर बस दिया है और अब कहीं पे भी जाओ आप इस तरीके से इसे ले जाइए, बिल्कुल भी ये इधर उधर नहीं होगी। तो छोटी सी tips है, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। चलिए फिर बढ़ते हैं अगली tips. तो अगली tips है हमारे सॉक्स को धोने को लेकर। कई बार क्या होता है, वाइट सॉक्स बच्चों के स्कूल के होते हैं, घर पे भी काफ़ी लोग पहनना पसंद करते हैं, तो इन्हें हम किस तरीके से क्लीन करें। तो यहाँ हमें क्लीन करने के लिए क्या करना है क्या नहीं, तो उसके लिए मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ हमें लेना है एक आधा जग पानी और उसमें हमें डाल देना है थोड़ा सा वाइट विनेगर और उसके बाद आप बोतल ले लीजिए, छोटी वाली, छोटी साइज़ की बोतल लीजिएगा, जिसके ऊपर आप इस तरीके से इसे पहना दीजिए। पहनाने के बाद में फिर आप इस पर साबुन लगा दीजिए, ज़रा सा, ज़्यादा साबुन लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस जिस तरीके से मैंने लगाया इतना सा आप साबुन लगाइए। और लगाने के बाद में अब आपको क्या करना है कि इस तरीके से ब्रुश से रगड़ देना है। ब्रुश से भी आपको ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस इतना ही आपको इसको रगड़ना है और आपका कैसा भी शूज़ होगा इतने अच्छे से क्लीन हो जाएगा कि आप खुद ही सोच में पड़ जाओगे कि वाकई में बोतल पे इतने अच्छे से साबुन भी लग सकता है और इतने अच्छे से क्लीन भी हो सकता है। तो यहाँ मैंने पीछे से साबुन रगड़ने के बाद में फिर आगे से भी इसको अच्छे से रब करना है।
आपको कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और आपका जो सॉक्स है एकदम नए जैसे चमकने लगेगा। कितना भी जिद्दी दाग होगा वो भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि देखिए आप देख सकते हो कि सॉक्स कितने अच्छे से क्लीन हो गया है। तो उम्मीद करती हूँ छोटी सी tips है आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और ये भी कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताना कि आप मेरी वीडियो किस जगह, किस शहर से देख रहे हो। आपका एक कमेंट और एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा महत्व रखता है। तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। तो इसी तरीके से आप इन tips को अपनाकर अपना समय और पैसा दोनों ही बचा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने दोनों जोड़ी सॉक्स धुल लिए हैं और अब इन्हें कितने अच्छे से ये क्लीन भी निकल आए। तो यहाँ पे मैं आपको दोनों, तीनों, चारों जोड़ी सॉक्स धुल के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारे जो सॉक्स है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो गए हैं। तो फिर बढ़ते हैं हम अगली वाली नेक्स्ट टिप की ओर। तो ये वाली tips है हमारे इस तरीके के लाइट बोर्ड को लेकर और बच्चे अक्सर पेंसिल चला देते हैं, क्रियॉन्स चला देते हैं या फिर हमारे जो लिपस्टिक वगैरह हैं उनको ही चला देते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से कैसा भी आपके निशान लगा होगा लाइट बोर्ड के ऊपर, या पेंसिल का हो, क्रियोन का हो, या फिर हो लिपस्टिक का दाग, या फिर हम जैसे खाना खाते हैं और स्विच को ऑन ऑफ करते हैं तो उससे भी हमारे चिकने जो हाथ होते हैं चिकनाहट से वो भी गंदी, उनसे गंदगी जम जाती है। तो यहाँ पे आपको एक बूंद लेना है कोकोनट ऑयल और उससे आप इसको नए जैसा चमका सकते हो। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ कॉटन में एक कॉटन, एक बूंद इसके ऊपर कोकोनट ऑयल डाल दिया है और अब मैं यहाँ कॉटन ले लेती हूँ और कॉट इस तरीके से फिंगर से पहले सबसे ऊपर इसके लगा देना है। लगाने के बाद में आपको टिश्यू पेपर या फिर कॉटन ले लेनी है और उससे इस तरीके से इसको आपको रब करना है। इससे आप रब करोगे आपका जो लाइट बोर्ड है वो इस तरीके से शाइनिंग मारेगा, इतने अच्छे से ये सारी गंदगी को साफ कर देगा कि आप खुद देखकर हैरान हो जाओगे। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हो इस तरीके से आपको सिर्फ रब करना है और रब करते ही आपके जो लाइट बोर्ड के ऊपर जैसी भी गंदगी लगी होगी या पेंसिल का दाग हो, बच्चे खेलते खेलते चला ही देते हैं, तो उनको इस तरीके से आप क्लीन कर सकते हो। सिर्फ एक कोकोनट ऑयल ही की दो से तीन बूंदें डालनी है और लाइट बोर्ड को एकदम नए जैसा आपको चमका लेना है। तो ये देखिए लाइट बोर्ड कुछ इस तरीके से बिल्कुल नए जैसा चमकने लगा है। तो इस पे जो शाइनिंग थी वो कितने अच्छे से आ गई है और जो गंदगी थी वो एकदम क्लीन हो गई है। तो ये देखिए यहाँ मैं आपको टिश्यू पेपर को भी दिखा देती हूँ कितना गंदा हो गया है। तो इस तरीके से सारी गंदगी को निकाल देगा। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप पसंद आई होगी। हमारे कांच के बर्तनों को लेकर या कांच के जो भी कंटेनर वगैरह होते हैं, हम कहीं बाहर सफ़र कर रहे होते हैं तो उसके लिए ये बहुत ही यूज़फुल tips है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा काम देगी।
या तो आप इस तरीके से टिश्यू पेपर ले लीजिए और उनको कांच के जो गिलास, कटोरी, जो भी प्लेट वगैरह आप यूज़ में लेते हैं तो प्लेट के बीच में रख दीजिए, या फिर आप गिलास या कटोरी लेते हैं तो उन पे कुछ इस तरीके से इन्हें लगा दीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी आप इन्हें लगा कर ले जाओगे तो रास्ते में जो आपके बर्तन हैं वो टूटने का कम चांस रहता है, चटकने का कम चांस रहेगा। तो कुछ अगर आपके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो आप इस तरीके से न्यूज़पेपर भी इनके ऊपर लगा सकते हो। मैंने यहाँ दोनों ही तरीके बताए हैं, जो आपको ज़्यादा बेटर लगे न्यूज़पेपर या टिश्यू पेपर। और फिर गिलास के ऊपर गिलास इस तरीके से सेट करके रख दीजिए। यहाँ पे ये देखिए मैंने दोनों के ऊपर कुछ इस तरीके से गिलास के ऊपर गिलास रख दिया है। फिर हम दोबारा फिर से एक और बार गिलास के ऊपर फिर से लगा देंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमें दोनों के ऊपर अच्छे से सेट कर देना है और फिर से हमें इसके ऊपर गिलास रख देना है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से कुछ सेट करके रखोगे तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। और अब हमें इन्हें किस चीज़ में किस तरीके से रख के ले जाना चाहिए तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ कि हमें इनको किस तरीके से रखना चाहिए। जब भी हम घर में कई सारे सामान लेके आते हैं, जैसे हम बोतल वगैरह लेके आते हैं, उनके इस तरीके के जो ढक्कन हैं, मतलब डिब्बे हैं, वो रखे रह जाते हैं, उनको हम फेंक भी देते हैं यूज़ करने के बाद में, लेकिन इनको आप फेंकिएगा नहीं। कुछ इस तरीके से घर में अगर संभाल के रखो तो उस टाइम आपको बहुत अच्छे से ये काम देंगे। तो यहाँ पे बस आपको इस तरीके से इनको इनके अंदर रख देना है और जिसे बिल्कुल भी इधर उधर नहीं होंगे और ना ही ये टूटेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास ठंडाई की बोतल का जो वो था उसका रेपर रखा रखा था। तो यहाँ पे इससे बिल्कुल भी ये हमारे इस तरीके से काम में आ जाते हैं। जब भी हम सफ़र में जाते हैं तो ये इधर उधर टूटने करने का डर नहीं है, ना गिरने का डर है। आप कैसे भी इसके अंदर रख दीजिए, बिल्कुल भी नहीं चटकने वाला है। या फिर आप कुछ इस तरीके से भी यूज़ में इन्हें ले सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे ठंडाई वाली बोतल का ढक्कन ये बताया आपको। और दूसरा आप इस तरीके के जो कार्टून हमारे बोतल के आते हैं, जैसे हम बोतल लेके आते हैं और इनको भी हम फेंक देते हैं, तो इनको भी आप नहीं फेंकिए, इनमें भी आप इनको रख कर सफ़र में ले जा सकते हो। आपके जो कांच के बर्तन हैं, कटोरी, गिलास या फिर आप प्लेट वगैरह रखते हो तो उनको कुछ इस तरीके से अगर आप रख के ले जाओगे तो ये बहुत ही ज़्यादा काम आपको आएगा। तो उम्मीद करती हूँ छोटी सी tips है आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके भी बताना कि आप मेरी ये वीडियो किस जगह किस शहर से देख रहे हो। तो चल तो चलिए फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care, bye bye, Radhe Radhe, all of you friends.